Hello everyone, welcome back. आज हम कुछ अपने प्रतिदिन के दैनिक दिनचर्या में यूज होने वाले हिंदी वाक्यों का अंग्रेजी सीखते हैं। ऐसे हिंदी वाक्य जिनका हम यूज अपने दैनिक दिनचर्या में सुबह से लेकर शाम तक किया करते हैं, तो उन वाक्यों को अगर अंग्रेजी में बोलना होगा तो कैसे बोलेंगे, एक एक करके देखते हैं। तो आज का पहला जो हिंदी वाक्य दिया है कि मैं खाली बैठे बैठे उब चुका हूँ। अक्सर इस तरह का वाक्य आता है, तो मैं खाली बैठे बैठे उब चुका हूँ, तो यहाँ हो गया कि I am और उब चुका हूँ, तो यहाँ हो जाएगा टायर्ड ऑफ, उब चुका हूँ। क्यों उब चुका हूँ, तो किस तरह से, तो बैठे बैठे, तो अब यहाँ जैसे ही प्रीपोजिशन आ गया तो बैठना की अंग्रेजी वहाँ जीरंड फॉर्म में चला जाएगा, तो ये हो जाएगा sitting, I am tired of sitting. और उसके बाद दिया है खाली, तो खाली के लिए आइडल का प्रयोग कर देते हैं, I D L E, ये हो जाएगा कि I am tired of sitting idle, कि मैं खाली बैठे बैठे उब चुका हूँ। अगला सेंटेंस है कि तुम अपनी भूल पर पछताओगे। अक्सर कोई व्यक्ति कोई काम कर रहा है तो उस समय कोई कहता है कि ऐसा जो काम कर रहे हो गलत कर रहे हो, कह रहा नहीं मैं ठीक कर रहा हूँ, तो कह रहा है कि ऐसा है तुम अपनी इस गलती पर पछताओगे। तो इस सेंटेंस का अंग्रेजी क्या हो सकता है, या फ्यूचर इंडेफिनिट में है तो यहाँ हो जाएगा यू और विल। अब पछताना की अंग्रेजी, पछताना की अंग्रेजी रिग्रेट या रिपेंट होता है, चलिए रिग्रेट लिखते हैं, ये हो गया यू विल रिग्रेट, तुम पछताओगे। किस पर पछताओगे, तो अपनी भूल पर पछताओगे। तो अपनी भूल पर के लिए क्या हो जाएगा, फॉर योर, और ये हो जाएगा मिस्टेक, यानी you will regret for your mistake, कि तुम अपनी गलती के लिए पछताओगे। इस सेंटेंस का अनुवाद ये हो जाएगा। अगला सेंटेंस दिया है कुछ ना कुछ होकर रहेगा। अक्सर ऐसा होता है, कहते हैं कि कुछ ना कुछ तो होकर ही रहेगा। तो इस सेंटेंस का अनुवाद हो जाएगा, यहाँ लिखेंगे कुछ ना कुछ तो समथिंग, उसके बाद और, और ये हो जाएगा अदर, और होकर ही रहेगा, एकदम निश्चित जोर दे करके कहा जा रहा है, तो यहाँ मस्ट का प्रयोग कर देंगे। समथिंग आर अदर मस्ट, और होना की अंग्रेजी यहाँ हैपन यानी घटित होना, तो H A double P E N, ये हो गया कि समथिंग और अदर मस्ट हैव हैपन, कि कुछ ना कुछ होकर रहेगा। इस सेंटेंस का अनुवाद ये हो जाएगा। अगला दिया है मुझे आपसे हमदर्दी है, तो मुझे आपसे हमदर्दी है, अगर इस सेंटेंस का अनुवाद बनाना होगा तो यहाँ हो जाएगा कि आई हैव, और हमदर्दी के लिए हम सिंपैथी का यूज करते हैं, ये हो जाएगा, यानी मुझे हमदर्दी है और उसके बाद कह रहा है कि आपसे, तो आई हैव सिंपैथी और यहाँ कर देंगे विद और आपसे, ये हो जाएगा यू, कि I have sympathy with you, कि मुझे आपसे हमदर्दी है।
अगला सेंटेंस दिया है कि हम उसके पिता के बारे में लंबी बातचीत किए। अक्सर हम मिलते हैं कि अपने मित्र से तो पूछते हैं तुम्हारे पिताजी कैसे हैं, तो उनके बारे में जो भी कुछ होता है कि लंबी लंबी बातें करते हैं। तो वही कह रहा है कि हम उसके पिता के बारे में लंबी बात किए, तो इसके लिए अंग्रेजी हो जाएगा। तो सबसे पहले हम, तो वी और यहाँ हो गया हैड अ लॉन्ग और यहाँ हो जाएगा टॉक, कि हम लोगों ने लंबी बातचीत किए। अब किसके बारे में, तो कह रहा है कि उसके पिता के बारे में, तो यहाँ हो गया अबाउट और ये हो गया हिज फादर, ये हो गया। तो हम उसके पिता के बारे में लंबी बात किए, तो वी हैड और लॉन्ग टॉक, हम लंबी बात किए अबाउट हिज फादर। तो इस सेंटेंस का अनुवाद ये हुआ। कुछ और भी देखते हैं। तो अगला सेंटेंस देखते हैं। अगला सेंटेंस है कि जो होता है अच्छे के लिए होता है। तो सबसे पहले दिया है जो होता है, या इसको कह सकते हैं कि जो कुछ होता है, दोनों बात एक ही है। तो जो होता है तो इसके लिए हम यूज करेंगे वाट एवर। वाट एवर यानी जो कुछ या जो भी। तो जो कुछ होता है या जो भी होता है। अब होना की अंग्रेजी यहाँ कर लिखेंगे तो happen H A double P E N S, तो वाट एवर हैपेंस यानी जो कुछ होता है। अब दिया है अच्छे के लिए होता है, तो सबसे पहले है और उसके बाद अच्छे के लिए, तो यहाँ हो जाएगा फॉर द बेस्ट. ये इसका अनुवाद हो गया कि जो कुछ होता है या जो होता है अच्छे के लिए होता है, तो whatever happens is for the best. अगला सेंटेंस, अगर डर लग रहा है तो हाथ पकड़ लो। अगर इस सेंटेंस को लिखना है तो क्या हो जाएगा कि डर लग रहा है तो हाथ पकड़ लो। तो सबसे पहले हम इम्पेरेटिव लिखते हैं। अगर सेंटेंस में इम्पेरेटिव आया हुआ है तो इम्पेरेटिव सेंटेंस का अनुवाद हम पहले लिखेंगे, यानी मेरा हाथ पकड़ लो। तो यहाँ हो जाएगा कि होल्ड माई हैंड, ये हो गया होल्ड माई हैंड, मेरा हाथ पकड़ लो। किस स्थिति में पकड़ लो, अगर डर लग रहा है तो, यानी किससे कहा जा रहा है इम्पेरेटिव हमेशा जो संकेत करने वाले या किसी को इंडिकेट करते हैं तो वह होता है हमेशा यू। तो यहाँ कर देंगे अगर, यानी इफ़ यू आर, और यहाँ हो जाएगा अफ्रेड, यानी होल्ड माई हैंड, मेरा हाथ पकड़ लो, इफ़ यदि यू आर अफ्रेड, यदि तुम्हें डर लग रहा है, तो वही हो जाएगा अगर डर लग रहा है तो मेरा हाथ पकड़ लो। इस सेंटेंस का अनुवाद हो गया। अगला सेंटेंस है कि मुझे उसकी बहुत फिक्र है। अक्सर कहते हैं कि मुझे उसकी बहुत फिक्र है, बहुत उसकी चिंता हो रही है। तो अगर इस सेंटेंस को लिखना होगा तो क्या कर सकते हैं, तो यहाँ हो जाएगा आई और उसके बाद हो जाएगा केयर अबाउट, अब उसकी, तो हर भी लिख सकते हैं या हिम भी लिख सकते हैं, दोनों में से कोई लिख सकते हैं कि आई केयर अबाउट हर, मैं उसकी चिंता करता हूँ। और कह रहा है कि बहुत, तो बहुत के लिए यहाँ टू मच लिख देंगे। ये हो गया कि I care about her too much, मुझे उसकी बहुत फिक्र हो रही है या मैं उसकी बहुत चिंता करता हूँ, दोनों बात एक ही है। अब यहाँ दिया है कि जिसके दिल पर बीतती है वही जानता है। अक्सर ऐसा होता है, कहते हैं कि कष्ट वही जानता है जिसके ऊपर गुजरता है। तो यही सेंटेंस दिया है कि जिसके दिल पर बीतती है वही जानता है। तो यहाँ लिख देंगे वनली, यानी जिसके दिल पर बीतता है वही जानता है। तो वनली अगर हम प्लूरल नंबर में यूज करेंगे तो दे हो जाएगा, सिंगुलर में यूज करेंगे तो ही हो सकता है। तो वनली अब यहाँ हो जाएगा दे कैन रियलाइज, ये हो गया ओनली दे कैन रियलाइज, केवल वही रियलाइज कर सकते हैं, वही महसूस कर सकते हैं। कौन? तो कह रहा है कि हु हैव, और ये हो जाएगा S U double F E R E D, who have suffered. तो जिसके दिल पर बीतती है वही जानता है। तो इसका हो गया कि only they can realise who have suffered, यानी जो उस कष्ट को झेला है वास्तव में वही महसूस कर सकता है। इस सेंटेंस का अनुवाद ये हो जाएगा। अब देखो अगला सेंटेंस दिया है कि मेरा मुंह मत खुलवाओ। अक्सर होता है कि मेरा मुंह मत खुलवाओ, तुम्हारी क्या क्या शिकायतें हैं, अगर मैं कहना शुरू कर दूंगा तो दिक्कत हो जाएगा। वही कह रहा है कि मेरा मुंह मत खुलवाओ। अगर इसको हम लिखना होगा तो क्या कर सकते हैं, तो यह इम्पेरेटिव सेंटेंस, तो यहाँ हो जाएगा डोंट, और काजेटिव वर्ब में बनना है। अब यहाँ हो जाएगा डोंट मेक मी, और यहाँ हो जाएगा say it. Don't make me say it, मेरा मुंह मत खुलवाओ या मुझे इसे कहने पर मजबूर मत करो। ये इस सेंटेंस का अनुवाद ये हो गया। अगला सेंटेंस दिया है भूख उसे चोरी करने पर मजबूर कर दिया। अब इस सेंटेंस को अगर अंग्रेजी में अनुवाद करना होगा तो क्या कर सकते हैं, यानी भूख ने उसे चोरी करने पर मजबूर कर दिया। तो सबसे पहले भूख यानी जो नाउन का काम कर रहा है वह है हंगर। अब मजबूर कर दिया तो यहाँ हो जाएगा drove, D R O V E, यानी हंगर ड्रोव। अब मजबूर कर दिया, किस लिए मजबूर कर दिया, तो ऑब्जेक्ट यहाँ लिखेंगे हिम, यानी हंगर ड्रोव हिम। अब किस लिए, तो चोरी करने पर, तो to S T E A L, तो hunger drove him to steal, की भूख उसे चोरी करने पर मजबूर कर दिया। तो इस तरह के सेंटेंस का अनुवाद हम इस तरह से कर सकते हैं। तो आशा करते हैं वीडियो आपको समझ में आया होगा। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और फिर मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।